नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से, जो इस वीडियो में हम आज आपको देने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, एक खबर है भास्कर एक्सक्लूसिव की तरफ से कि निगरानी को भेजी हिलसा व नूरसराय के 69 शिक्षकों की सूची, हो सकता है बड़ा खुलासा। जी हाँ, हिलसा और नूरसराय में ऐसे 70 के आसपास टीचर हैं जो शायद फर्जी हो सकते हैं या उनका डॉक्यूमेंट फर्जी हो सकता है और इसी चीज़ को बड़ा खुलासा कहा जा सकता है। अभी जांच के लिए भेजा गया है। जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के पास दायर किया था परिवाद। फर्जी बीटेट और Ctet प्रमाण पत्र पर है कार्यरत, जांच कर कार्रवाई का आदेश। जब जांच किया जाएगा तो कार्रवाई का आदेश भी होगा। माफियाओं का बताया जा रहा है यह खेल। जी हाँ, जितना भी शिक्षक नियोजन नियोजन हुआ है, फर्जीवाड़ा हुआ है, वो माफियाओं के द्वारा ही हुआ है। तीन लाख चार लाख रुपये लेकर दस शिक्षकों का लिस्ट नहीं मिला है अभी तक। क्या है पूरा मामला, उसका पूरा डिटेल आपको बताएंगे। शिक्षकों की सूची भी यहाँ पे जारी किया गया है। कौन कौन शिक्षकों की सूची, सत्तर टीचर के आसपास नाम है, वो पूरा यहाँ पे दिया गया है, जो पूरा डिटेल हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे YouTube चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, <coughs> बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस, ताकि इसी तरह का अपडेट हम अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराते रहें। ये खबर दैनिक भास्कर का है और बिहार शरीफ के पृष्ठ पे इसे प्रकाशित किया गया है आज के डेट में। अब चलिए इस चीज़ को विस्तार से देखते हैं। जो लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, एक बार वीडियो को लाइक भी जरूर कर लीजिएगा और व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे लिंक दिया हुआ है। निगरानी द्वारा फर्जी या गलत तरीके से बहाल हुए शिक्षकों पर सख्त कार्रवाई की तैयारी की जा रही है। जी हाँ, तैयारी तो बहुत दिन से है, लेकिन दो दिन तक कार्रवाई होता है, फिर धीरे, फिर कार्रवाई होता है, फिर धीरे। ये कम से कम पंद्रह दो हज़ार पंद्रह सोलह से कार्रवाई शुरू हुआ, लेकिन अभी तक फर्जी पकड़े नहीं गए हैं, क्योंकि शायद ये भी उतना ध्यान से काम नहीं करना चाहते हैं। हर एक बार यही कहा जाता है कि कि सख्त कार्रवाई की जा रही है। अगर सख्त होता तो अभी तक फर्जी बाहर होते और सातवें चरण में जो भी अभ्यर्थी हैं उनको आने का मौका मिलता, क्योंकि ये बाहर होंगे तो इनकी सीटें खाली होंगी और वहाँ पे न्यू कैंडिडेट जा पाएंगे। निगरानी के स्तर पर की जा रही जांच में बड़ा खुलासा होने की संभावना है।
सूची भेजे जाने की भनक लगते ही फर्जी शिक्षकों की बेचैनी बढ़ गई है। जब पता चला कि विभाग में फर्जी शिक्षकों की सूची गई है तो जितने भी फर्जी शिक्षक हैं उनकी बेचैनी बढ़ गई है और वो आगे एक दूसरे से कनेक्ट में लगे हुए हैं कि क्या होगा, अब क्या होगा। बता दें कि दैनिक भास्कर ने पूर्व में कई अभ्यर्थियों के फर्जी तरीके से नियोजन किए जाने का खुलासा किया था। जी हाँ, बात सही है, दैनिक भास्कर बहुत बार इस मुद्दे को उठाया है अपने पोर्टल पे कि फर्जी तरीके से फर्जी शिक्षक बहाल हुए हैं, जिसके बाद प्रखंडों से भी नियोजन में गड़बड़ी सामने आई थी। जिले में फर्जी टीईटी और बीटीटी प्रमाण पत्र पर नियोजित हुए शिक्षकों का मामला खुलता ही जा रहा है। अब हिलसा और नूरसराय में बड़े पैमाने पर फर्जी सर्टिफिकेट पर शिक्षक बहाली का मामला सामने आ रहा है। देखिए, दो प्रखंड है, हिलसा और नूरसराय का। अभी दो प्रखंड में कम से कम सत्तर शिक्षक ऐसे हैं जो फर्जी के लिस्ट में शामिल हैं और नालंदा जिला का अगर पूरा लिया जाए तो पता नहीं और कितने आ सकते हैं। जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी ने शिक्षा विभाग को सभी शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। निर्देश पर कार्रवाई करते हुए डीपीओ स्थापना सुजीत कुमार राउत ने हिलसा और नूरसराय के 69 शिक्षकों की सूची निगरानी को भेज दी है। उन्होंने बताया कि नियोजित शिक्षकों के खिलाफ निगरानी की जांच चल रही है। इसमें जो शिक्षक फर्जी पाए गए हैं उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी गई है। यानी कि जिनका जिनका नाम 69 सूची में आया है, जो यहाँ पे शो कर रहा है, उन पे सब पे एफआईआर दर्ज हो चुका है। अगर इस मामले में भी जांच में फर्जी पाए गए तो कार्रवाई तय है, यानी कि ये फर्जी हैं। और इस बार जो भेजा भेजा गया है जांच के लिए, अगर ये भी इसमें पूरी तरह से प्रूफ हो गया कि पूरी तरह से फर्जी हैं तो फिर इनको एफआईआर तो होगा ही, साथ में जेल भी जाना पड़ेगा। वर्ष 2022 में जिले के 69 फर्जी शिक्षकों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की जा चुकी है। ऑलरेडी इन पे केस हो चुका है और ये केस 2022 में ही हुआ है। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे माफियाओं का बताया जा रहा है खेल पूरी तरह से। पूरा खेल नियोजन से जुड़े माफियाओं का है। जिले में एक ही टीईटी क्रमांक पर कई शिक्षक कार्यरत हैं। सोच लीजिए, रोल नंबर एक और उस पर कई टी, टीचर ऐसे हैं जो टीईटी का रिजल्ट निकालकर कार्यरत हैं। यह स्थिति किसी एक प्रखंड की नहीं बल्कि अधिकतर प्रखंडों में है। भले टीईटी उत्तीर्ण करने वाले एक हों, लेकिन उस नाम और रोल नंबर पर कई लोग बहाल कर दिए गए हैं, कई लोग फंस सकते हैं।
दस शिक्षकों का रिजल्ट नहीं मिला है। परिवादी ने बताया कि सूचना के अधिकार के तहत उपलब्ध कराई गई प्रमाण पत्रों की सूची के आधार पर जांच में दस शिक्षकों के रिजल्ट भी नहीं मिले, जबकि ये शिक्षक विद्यालय में कार्यरत हैं और वेतन भी ले रहे हैं, जबकि कई शिक्षकों के पिता के नाम में अंतर है तो कई अभ्यर्थी के नाम में भी अंतर है। अब यहाँ देख सकते हैं क्या है पूरा मामला, वो देख लेते हैं। जिले के विभिन्न विद्यालयों में फर्जी बीटेट और Ctet प्रमाण पत्र के आधार पर हिलसा और नूरसराय प्रखंडों में नियुक्त शिक्षकों के विरुद्ध जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी के पास परिवाद दायर कर जांच की मांग की गई थी। परिवादी धनंजय कुमार <coughs> उप गुड्डू कुमार ने परिवाद के नाम, नियोजित शिक्षकों के नाम, पिता का नाम, विद्यालय का नाम एवं बीटेट व Ctet का रोल नंबर भी उपलब्ध कराया था, जिसके बाद जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी ने शिक्षा विभाग को जांच कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। साथ ही यह भी कहा है कि अभी भी काफ़ी संख्या में फर्जी बीटेट और Ctet प्रमाण पत्र पर कार्यरत हैं, इसकी भी जांच करें। इसके बाद डीपीओ स्थापना ने 69 शिक्षकों को सूची निगरानी को जांच कर कार्रवाई करने के लिए भेज दी है। अब चलिए किनका किनका नाम है वो हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। शिक्षकों की सूची यहाँ पे डाला गया है। प्रीति मध्य विद्यालय हिलसा, दरख्सा अनवर और दिवाकर कुमार सदे आकाम मध्य विद्यालय हिलसा, नीलम कुमारी मध्य विद्यालय जूनियर, सोनी कुमारी उत्क्रमित मध्य विद्यालय गुलाब चक, प्रिया माथुर उत्क्रमित मध्य विद्यालय चिकसौरा बाजार, अलका कुमारी मध्य विद्यालय भवनु रुई, आरती सिंह उत्क्रमित मध्य विद्यालय यारपुर, प्रियंका कुमारी प्राथमिक विद्यालय भटबिघा, गीता कुमारी प्राथमिक विद्यालय धनेशपुर, अंजू कुमारी प्राथमिक विद्यालय सोहारपुर, नेहा कुमारी प्राथमिक विद्यालय नोनिया बिघा, रिंकू कुमारी प्राथमिक विद्यालय चकमुनमा, सोनाली प्राथमिक विद्यालय मखदुमपुर, मनोरमा देवी प्राथमिक विद्यालय बदौना, रेणु कुमारी प्राथमिक विद्यालय पुंढी, धर्मराज प्रसाद प्राथमिक विद्यालय फुरवरिया, ममता कुमारी प्राथमिक विद्यालय पकड़िया बिघा, खुशबू कुमारी प्राथमिक विद्यालय भरेटी, स्वामी विवेकानंद प्राथमिक विद्यालय मोकिला पर, पूजा कुमारी प्राथमिक विद्यालय चिकसौरा, प्रियंका कुमारी उत्क्रमित मध्य विद्यालय यारपुर, पंकज कुमार मध्य विद्यालय गजेंद्र बिघा, सवानाज प्राथमिक विद्यालय कृष्णापुर, सीता सिंह प्राथमिक विद्यालय भटबिघा, बालदेव प्रसाद मध्य विद्यालय बेगमपुर, महेश चौधरी मध्य विद्यालय बड़ारा, सुमित कुमार सिंह प्राथमिक विद्यालय गोसाई बिघा, संगीता कुमारी प्राथमिक विद्यालय गोसाई बिघा, रेशमी रानी प्राथमिक विद्यालय प्रहलाद नगर, खुशबू कुमारी प्राथमिक विद्यालय दयालपुर, पिंकी कुमारी मध्य विद्यालय मोहद्दीनगर, नीतू कुमारी प्राथमिक विद्यालय लुत्फलिचक, रश्मि कुमारी और सीमा कुमारी प्राथमिक विद्यालय ककैला, अविनाश कुमार प्राथमिक विद्यालय कैडी, राजीव रंजन प्रसाद प्राथमिक विद्यालय भखरी, रेणु कुमारी प्राथमिक विद्यालय कपरजरी, ऋषिकेश प्रभंजन प्राथमिक विद्यालय पलासी, पूनम कुमारी नगर प्राथमिक विद्यालय लुत्फलीचक, अभिषेक कुमार मध्य विद्यालय कुंदी, प्रतिमा कुमारी व उत्क्रमित मध्य विद्यालय बिरजपुर, सबीर व उर्दू उत्क्रमित उर्दू मध्य विद्यालय अंधना, जितेंद्र कुमार माध्यमिक विद्यालय ककड़िया, शक्ति कुमार और अनुपम स्मृति मध्य विद्यालय बेगमपुर, अंजलि कुमारी उत्क्रमित मध्य विद्यालय मुजफ्फरपुर मुजफ्फरपुर, राजेश प्रसाद मध्य विद्यालय पांडेचक, चंदन कुमार उत्क्रमित विद्यालय मनारा, मेनका कुमारी प्राथमिक विद्यालय गोसाई बिघा, सालकिन मध्य विद्यालय नूरसराय संगत, खुशबू कुमारी प्राथमिक विद्यालय इब्राहिमपुर, गुलापसा प्राथमिक विद्यालय परवीन उत्क्रमित मध्य विद्यालय परमानंद बिघा, गुलशन परवीन उत्क्रमित विद्यालय झामाड़ी, ओबैस अनवर प्राथमिक विद्यालय यमुनापुर, सुषमा कुमारी प्राथमिक विद्यालय कैडी, जेसा यास्मीन प्राथमिक विद्यालय जूहीचक, लक्ष्मी कुमारी मध्य विद्यालय मेयार, अरविंद कुमार मध्य विद्यालय ककड़िया, मनोज कुमार उत्क्रमित मध्य विद्यालय डोई पथौरा, सुभाष चंद्र बोस मध्य विद्यालय चरोई पर, अरुण कुमार सिन्हा मध्य विद्यालय सरदा बिघा, योगेंद्र पासवान मध्य विद्यालय नारी तथा सुशील कुमार, प्रियंका कुमारी, रितु कुमारी, पप्पू कुमार शर्मा, अमित कुमार इनकी सूची भी भेजी गई है। तो ये सारा डिटेल हमने अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको बताया दोस्तों। और भी इसी तरह कुछ डिटेल आता है विभाग की तरफ से तो उसका भी अपडेट हम आपको देंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।